Hello friends, Swagat है आप लोग को और एक नए video में। आप ये स्क्रीन पे जो देख रहे हैं, मैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, तो video को ध्यान से last तक देखिए और आपका जो प्रॉब्लम है उसे खुद से सॉल्व कीजिए। ये जो फॉल्ट आप देख रहे हैं, ये dishtv का android box लगा हुआ है और ये एलईडी टीवी है, लेकिन टीवी स्मार्ट नहीं है। तो इसको स्मार्ट कराने के लिए हमने एक dishtv का android box लाया था। तो android box के ज़रिए हम नेट कनेक्शन करके टीवी में यूट्यूब और जो भी ऑनलाइन चीज़ें हैं वो देखना चाहते थे। लेकिन इसमें क्या है, जब मैं अपना हॉटस्पॉट मतलब wifi का कनेक्ट wifi का कनेक्शन करने जा रहा हूँ तो यहाँ पे keyboard नहीं दिख रहा है। तो ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बिना keyboard का हम पासवर्ड नहीं डाल सकते। तो इसमें keyboard कैसे लाएंगे उसके बारे में मैं आज ये video के ज़रिए आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो video को last तक देखिए और आपका प्रॉब्लम जो है खुद सेट कीजिए। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, रिमोट में जो ये सेटिंग बटन देख रहे हैं उसे प्रेस करना होगा आप लोग को। सेटिंग बटन प्रेस करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेरेंस मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे नीचे android सेटिंग पे आना होगा। तो यहाँ पे मैं android सेटिंग पे जा रहा हूँ और यहाँ पे ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद आपको फिर से ऐसा इंटरफेरेंस मिल जाएगा। यहाँ से फिर आप, आप लोग को डिवाइस एंड प्रेफरेंस पर जाना होगा। डिवाइस एंड प्रेफरेंस पर आप लोग को ओके प्रेस करना है और ओके प्रेस करने के बाद इसका नेक्स्ट स्टेप आप लोग को दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप लोग को keyboard पे जाना होगा और keyboard पे जाके ओके प्रेस कीजिए। फिर यहाँ पे इसका नेक्स्ट स्टेप ओपन होगा, जो इसका नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट इंटरफेरेंस ऐसा है। तो यहाँ पे देखिए करंट keyboard लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको ओके प्रेस करना होगा और ओके प्रेस करने के बाद आपको इसका नेक्स्ट स्टेप मिल जाएगा। आपको ऐसा दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक गूगल इंडिक keyboard और दूसरा जी बोर्ड। तो आपको जी बोर्ड पे ओके प्रेस करना होगा और जी बोर्ड पे ओके प्रेस करने के बाद आपको बैक आना है, जहाँ पे अपना wifi connect होता है वहाँ तक बैक आना है। फिर हम wifi पे चलेंगे। wifi पे चलने के बाद आप यहाँ पे ओके प्रेस करना होगा और आपके घर पे जो wifi शो कर रहा है उसे क्लिक करना होगा। तो देखिए यहाँ पे नीचे keyboard शो करने लगा।
तो आपका ऐसा प्रॉब्लम हो तो इसी तरह आप अपने सिस्टम पे जाके सेटिंग कर सकते हैं और wifi connect करके एंजॉय कर सकते हैं। तो friends, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसी वीडियो को शेयर कीजिए। तो friends, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।